हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे SOFA SCORE के बारे में। जो SOFA SCORE में सोफा वर्ड लिखा है वो शॉर्ट एब्रीविएशन होता है sequential organ failure assessment के लिए, जिसे हम intensive care unit में यूज करते हैं या हम बात करें icu में यूज करते हैं। तो क्या होता है SOFA SCORE, क्या इसका पर्पज होता है, कहाँ पे इसको यूज किया जाता है, कौन कौन से कंपोनेंट हम इसमें यूज करते हैं ना। जैसे अभी हम देखेंगे बहुत सारे ऑर्गन हमारे बॉडी के, बहुत सारे सिस्टम हमारे बॉडी के SOFA SCORE में कवर किए जाते हैं, तो वो कौन कौन से होते हैं, किस प्रकार इसका डायग्राम बनता है, एक फ्रेमवर्क में उनको कवर करते हैं, लोवेस्ट स्कोरिंग क्या देते हैं, हाईएस्ट स्कोरिंग क्या देते हैं। Then video के एंड में हम देखेंगे क्विक SOFA SCORE के बारे में एक छोटा सा स्कोर भी यूज किया जाता है, जिसे quick sequential organ failure assessment scale भी बोला जाता है, तो वो क्या होता है। तो SOFA SCORE के बारे में डिटेल से जानने के लिए बने रहिए वीडियो के एंड तक। वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है लेकिन पूरा डिटेल से हम डिस्कस करेंगे, तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। स्टार्ट करते हैं हमारा आज का लेक्चर। तो सबसे पहले हम इसके इंट्रोडक्शन के बारे में बात करते हैं कि SOFA स्केल होता क्या है ना। तो जैसे मैंने आपको इसका फुल फॉर्म ऑलरेडी बता दिया, sequential organ failure score, जिसको प्रीवियसली एक अदर नेम से जाना जाता है और वो नेम यहाँ पे मेंशन कर रखा sepsis related organ failure assessment scale. जो भी Organ Failure होते हैं उनके पीछे का जो मेन रीजन होता है वो सेप्सिस माना गया था, और सेप्सिस में इस पर बात करें तो सेप्टिक शॉक को माना गया था। जी अभी हम कंपोनेंट डिस्कस करेंगे तो वहाँ पे वो डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो आपको SOFA SCORE का प्रीवियसली नेम भी याद रखना है, sepsis related organ failure score इसको पहले बोला जाता था। Next, it mainly use in intensive care unit, ICU में ये यूज किया जाता है to assess the patient status related to organ failure और system dysfunction due to sepsis और सेप्टिक शॉक। icu में ये मेनली यूज किया जाता है पेशेंट का स्टेटस जानने के लिए कि उसके कितने Organ Failure हो गए या Organ Failure की तरफ पेशेंट बढ़ रहा है, है ना, क्रिटिकल कंडीशन में पेशेंट बढ़ रहा है या उसके सिस्टमिक डिसफंक्शन हो रहे because of sepsis और सेप्टिक शॉक की वजह से। तो ये सब जानने के लिए हम SOFA SCORE यूज करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट लिखा हुआ है SOFA score is based on six different scores organ and systems. ये टोटल सिक्स डिफरेंट स्कोर पे डिपेंड होता है और वो कौन कौन से होते हैं, यहाँ पे डिफरेंट ऑर्गन हम लेंगे और डिफरेंट हमारे बॉडी के सिस्टम्स हम लेंगे, तो वो कौन कौन से होते हैं वो भी हम डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हमारे सामने स्लाइड है, the score range from zero to twenty four, the lowest score is best one as well as highest score is worst one और पुअरेस्ट प्रोग्नोसिस। क्या बोल रहा है ये सेंटेंस कि जो SOFA SCORE होता है उसकी रेंज होती है जीरो टू ट्वेंटी फोर है ना। कंपिटेटिव एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि SOFA SCORE क्या होता है, क्या इसकी फुल फॉर्म होती है और क्या इसकी स्कोरिंग रेंज होती है। तो जीरो टू ट्वेंटी फोर होता है और जो लोवेस्ट स्कोर होता है SOFA SCORE में, लोवेस्ट स्कोर होता है वो बेस्ट वन होता है। That means कि वहाँ पे कोई Organ Failure की रिस्क नहीं है, है ना। हम असेसमेंट कर रहे हैं और अगर जीरो स्कोर हमारे सामने आया that means कि वहाँ पे कोई Organ Failure की रिस्क नहीं है। और जैसे ही स्कोर बढ़ता जा रहा है from zero to till twenty four तक, तो वहाँ पे हमें आइडिया मिल रहा है कि यहाँ पे Organ Failure की तरफ कंडीशन बढ़ रही है या पेशेंट क्रिटिकल कंडीशन के अंदर बढ़ रहा है। तो जितना हाईएस्ट स्कोर होगा वो वर्स्ट होगा, या हम बोल सकते हैं कि उसका पुअरेस्ट प्रोग्नोसिस होगा ना, वो पेशेंट का जो प्रोग्नोसिस है बहुत पुअरेस्ट होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं क्या इसके पर्पज होते हैं, मतलब कहाँ पे इसको यूज किया जाता है। तो जैसे अभी समझ में आ ही गया होगा कि पर्पज क्या होते हैं, assess the organ failure rate, है ना, कि ऑर्गन की फेलियर रेट को असेस करने के लिए SOFA SCORE हम यूज करते हैं। स्पेशली याद रखना icu में intensive care unit में ही इसे यूज किया जाता है। सेकंड पर्पज लिखा हुआ है प्रिडिक्टिंग आउटकम्स और prognosis of critical ill patient, है ना, कि उनका क्या आउटकम्स रहेगा, क्या उनका प्रोग्नोसिस रहेगा क्रिटिकल इल पेशेंट का, वो असेस करने के लिए हम SOFA SCORE को यूज करते हैं। नेक्स्ट, क्या क्या कंपोनेंट्स रहते हैं ना, कौन कौन से कंपोनेंट्स हम SOFA SCORE में कवर करते हैं। तो कंपोनेंट्स में मैंने बताया कि हमारे बॉडी के जो वाइटल्स ऑर्गन होते हैं वो यूज करते हैं, साथ ही हमारी बॉडी के जो मेन सिस्टम्स होते हैं वो हम यूज करते हैं। तो कौन कौन से सिस्टम हम यूज करते हैं, तो पहला हमारे सामने लिखा, जैसे मैंने ऑलरेडी बता दिया कि सिक्स स्कोर हम यूज करते हैं, है ना, उसमें ऑर्गन भी हो सकता है और सिस्टम भी हो सकता है। तो सिक्स यहाँ पे मेंशन कर रखे। पहला यहाँ पे रेस्पिरेटरी सिस्टम, देखो सामने की तरफ सिस्टम और ऑर्गन का नाम लिखा और उनमें क्या देखेंगे, कौन सा पर्टिकुलर कंपोनेंट देखेंगे, वो मैंने यहाँ ब्रैकेट में मेंशन कर रखा। जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम हम क्या देखेंगे, उसमें हम पीएफ रेशियो असेस करेंगे पेशेंट का कि पीएफ रेशियो ठीक है या पीएफ रेशियो उसका कम होता जा रहा है तो वर्स्ट कंडीशन की तरफ बढ़ता जाए, कैसे होगा वो भी हम एक फ्लो जो फ्रेम बना रखा है उससे हम डिस्कस करेंगे। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में हम क्या देखते हैं, पीएफ रेशियो। नेक्स्ट सिस्टम हमारे सामने है हिपेटिक सिस्टम। तो हिपेटिक सिस्टम में हम क्या देखते हैं, बिलीरुबिन लेवल, है ना, बिलीरुबिन लेवल का असेस किया जाता है और डायरेक्ट और इनडायरेक्ट नहीं, यहाँ पे टोटल बिलीरुबिन लेवल असेस किया जाता है कि हमारी बॉडी में टोटल बिलीरुबिन का लेवल किस प्रकार से है, तो वो कैसे कैसे हम उसको काउंटिंग देंगे वो भी देखेंगे। नेक्स्ट थर्ड कंपोनेंट है कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम। कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम में हम कौन कौन से कंपोनेंट यूज करते हैं, तो मीन आर्टेरियल ब्लड प्रेशर हम यूज करते हैं और आइनोट्रोपिक सपोर्ट पे है या नहीं, मतलब जो ब्लड प्रेशर है पेशेंट का वो कि-, किस प्रकार चल रहा है, मीन आर्टेरियल प्रेशर क्या है, किसी आइनोट्रोप सपोर्ट पे तो नहीं है, अगर है तो कितना है, उस आधार पे अलग अलग स्कोरिंग दी है, वो भी हम डिटेल से देखेंगे। फोर्थ वन हमारे सामने कंपोनेंट है कोगुलेशन, है ना, कोगुलेशन प्रोफाइल क्या है पेशेंट की, है ना, और इसमें भी इस बात करें तो प्लेटलेट्स का लेवल उसमें असेस किया जाएगा कि प्लेटलेट्स का लेवल कितना है, उसके आधार पर उसको स्कोरिंग दी जाएगी। नेक्स्ट है fifth one central nervous system. CNS के अंदर हम देखते हैं जीसीएस, है ना, ग्लासगो कोमा जो स्केल हम यूज करते हैं उसमें हम पेशेंट का कॉन्शियस लेवल असेस करते हैं कि कितना कॉन्शियस है कितना अनकॉन्शियस है, और उसके आधार पर उसको स्कोरिंग दी जाती है। तो स्कोरिंग के आधार पे फिर अलग-अलग हम उसको स्कोर देंगे हमारे सोफा स्केल के अकॉर्डिंग, तो वो भी अभी देखेंगे सेंट्रल नर्वस सिस्टम में। और सिक्स्थ कंपोनेंट है हमारे SOFA SCORE का रीनल सिस्टम, है ना। रीनल सिस्टम में क्या देखा जाता है, क्रिएटिनिन लेवल और यूरिन आउटपुट, कि पेशेंट का क्रिएटिनिन लेवल कितना है और उसका यूरिन आउटपुट किस प्रकार से आ रहा है। तो ये टोटल सिक्स कंपोनेंट हो गए हमारे SOFA SCORE के। तो ये आपको याद रखना है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में किसी भी प्रकार का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या आप intensive care unit में काम करते हैं तो वहाँ पे भी ये सब चीज़ें आपके माइंड में होना जरूरी है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम हो गया हमारा, हेपेटिक सिस्टम हो गया लीवर से रिलेटेड, कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम हो गया, कोगुलेशन हो गया, सेंट्रल नर्वस सिस्टम हो गया और रीनल प्रोफाइल हो गया। मतलब हमारे बॉडी के वाइटल सिस्टम या हम बोल सकते हैं वाइटल ऑर्गन को यहाँ पे कवर कर लिया SOFA SCORE के अंदर। नाउ अब हम बढ़ते हैं इसके डायग्राम की तरफ या हम बात करें इसके फ्रेमवर्क की तरफ कि किस प्रकार SOFA SCORE को मैनेज कर रखा है अलग अलग सिस्टम के अकॉर्डिंग। तो SOFA SCORE का फ्रेमवर्क हमारे सामने है। जैसे कि मैंने ऑलरेडी बता दिया कि SOFA SCORE में हम टोटल सिक्स कंपोनेंट यूज करते हैं। कंपोनेंट में पर्टिकुलर ऑर्गन भी हो सकता है या कंप्लीट हमारे बॉडी का एक सिस्टम भी हो सकता है। तो टोटल सिक्स सिस्टम को यहाँ पे सिक्वेंशियली मेंशन कर रखा। फर्स्ट वन हमारे सामने रेस्पिरेटरी सिस्टम, और रेस्पिरेटरी सिस्टम में अगर हम बात करें तो कौन सा कंपोनेंट हम यूज करते हैं, पीएफ रेशियो। अच्छा, पीएफ रेशियो की हम बात करें तो क्या होता है, partial pressure of arterial oxygen divided by fraction inspired O two. और डिवाइड करने के बाद में जो वैल्यू आती है वो इक्वल और मोर देन 400 है तो वो नॉर्मल रहेगा। और जैसे जैसे पीएफ रेशियो कम होता रहेगा हमारा रेस्पिरेटरी स्टेटस क्रिटिकल होता रहेगा या उसका प्रोग्नोसिस पुअर की तरफ बढ़ता रहेगा। ये चीज़ आपको याद रखना। तो जो ऊपर की तरफ यहाँ पे मेंशन कर रखा है जीरो वन टू और थ्री फोर, तो ये हम क्या है स्कोर देंगे या हम बात करें पॉइंट देंगे। तो जीरो स्कोर हम किसे देंगे, जब हमारा P F ratio more than four hundred है या इक्वल टू फोर हंड्रेड है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे सामने कि वन पॉइंट हम किसे देंगे, तो वन पॉइंट हम two nine nine two three nine nine की रेंज के बीच में अगर हमारा पी एफ रेशियो आता है, पी एफ रेशियो हमारा किसमें आता है, two nine nine to three nine nine के बीच में, तो उसे हम क्या देंगे, वन पॉइंट। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं टू पॉइंट हम किसे देंगे, जब हमारा P F ratio less than three hundred आता है। क्लियर है। वैसे ही सेम हमारा थ्री पॉइंट किसे देंगे, जब हमारा P F ratio less than two hundred with respiratory support, ठीक है। पी एफ रेशियो 200 पहली कंडीशन, और सेकंड कंडीशन है कि रेस्पिरेटरी सपोर्ट पर है पेशेंट। अब रेस्पिरेटरी सपोर्ट सप्लीमेंटल हो सकता है या मैकेनिकल हो सकता है, लेकिन रेस्पिरेटरी सपोर्ट पे है वो, यह चीज़ आपको याद रखना। और फोर्थ पॉइंट या हम बात करें कि फोर स्कोर हम किसे देंगे, जब पी एफ रेशियो हमारा लेस देन हंड्रेड रहेगा और पेशेंट रेस्पिरेटरी सपोर्ट पे रहेगा, तो उसे हम क्या, क्या देंगे, फोर स्कोर, जो कि सबसे ज़्यादा क्रिटिकल या वर्स्ट स्कोर होगा हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम का। क्लियर है। नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट कंपोनेंट हमारे सामने है हेपेटिक सिस्टम, और हेपेटिक सिस्टम में भी हम क्या यूज करते हैं, बिलीरुबिन। तो और बिलीरुबिन का लेवल किस में देखेंगे हम, एम जी पर डी एल में, ये भी आपको याद रखना। तो नॉर्मल बिलीरुबिन का लेवल कितना होता है, अगर टोटल बिलीरुबिन की हम बात करें तो zero point nine to one point two M G पर डी एल होता है। Less than one point two M G पर डी एल है, that means कि वो नॉर्मल है, नॉर्मल रेंज के बीच में है, तो वहाँ पे कोई Organ Failure का रिस्क नहीं है, तो उसे हम क्या देंगे, जीरो स्कोरिंग। ठीक है। जैसे जैसे बिलीरुबिन का लेवल बढ़ता रहेगा वैसे वैसे हमारा हिपेटिक सिस्टम में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती रहेगी, और जैसे जैसे प्रॉब्लम होती रहेगी Organ Failure की तरफ वो बढ़ता रहेगा। तो नेक्स्ट वन पॉइंट हम किसे देंगे, जब हमारा बिलीरुबिन का लेवल 1.2 टू 1.9 mg पर डीएल होगा तो उसे हम क्या देंगे? पॉइंट वन। सेम वैसे ही नेक्स्ट है पॉइंट टू किसे हम देंगे? जब हमारा बिलीरुबिन का लेवल 2.0 टू 5.9 के रेंज के बीच में आएगा इन बिटवीन, तो उसे हम क्या देंगे? टू स्कोर या टू पॉइंट। थ्री पॉइंट हम किसे देंगे? जब बिलीरुबिन का लेवल 6.0 टू 11.9 के बीच में आ रहा है या इन बिट सिक्स भी आ रहा है या 11.9 भी आ रहा है, तो उसे हम क्या देंगे? थ्री पॉइंट। क्लियर है? और फोर्थ पॉइंट किसे देंगे हम? जब बिलीरुबिन का level more than 12 point M G पर डी एल, मतलब काफ़ी ज़्यादा बिलीरुबिन बढ़ा हुआ, बिलीरुबिन बढ़ा हुआ that means कि हेपेटिक सिस्टम प्रॉपर काम नहीं कर रहा और इतना ज़्यादा बढ़ा हुआ तो बहुत ज़्यादा Organ Failure की तरफ है पेशेंट, काफ़ी क्रिटिकल कंडीशन में, तो उसे हम क्या देंगे? फोर पॉइंट। क्लियर है? चीज़ें आपको क्लियर रखना है बिल्कुल। जैसे जैसे पॉइंट बढ़ रहे, बढ़ रहे हैं, स्कोर बढ़ रहा है, वैसे वैसे पेशेंट क्रिटिकल केयर कंडीशन में जा रहा है, तो ये चीज़ आपको याद रखना। थर्ड कंपोनेंट हमारे सामने है कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम। अब कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम हम क्या देखते हैं, मैंने बताया था आपको कि पेशेंट का मीन आर्टेरियल ब्लड प्रेशर कितना है, या वो कोई आइनोट्रोपिक सपोर्ट, या हम बात करें वेसोप्रेसर मेडिसिन पे तो नहीं है, तो वो देखेंगे और उसके आधार पे हम उसको स्कोर देंगे। तो जीरो स्कोरिंग हम किसे देंगे? जब mean arterial pressure equal to और more than 70 M M of H G होता है, जो कि नॉर्मल रेंज मानी जाती है ना, 70 M M of H G, तो उसमें है तो उसको हम जीरो स्कोरिंग देंगे, that means कि कोई रिस्क नहीं है वहाँ पे Organ Failure की। नेक्स्ट, जैसे ही mean arterial blood pressure 70 M M of H G से कम होता है तो उसको हम वन पॉइंट देंगे कि वहाँ पे रिस्क बन गया है Organ Failure से रिलेटेड, और Organ Failure यहाँ पे कौन सा होगा? कार्डियोवेस्कुलर, स्पेशली हम बात करें तो हार्ट होगा यहाँ पे, है ना। नेक्स्ट सेकेंड पॉइंट यहाँ हम बात करें कि दो पॉइंट हम किसे देंगे, जब पेशेंट डोपामाइन और डोबुटामाइन की एनी डोज के सपोर्ट पे है, या उसका जो, जो कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम है वो डोपामाइन के इन्फ्यूजन पे चल रहा है, मतलब लेस देन फाइव। अच्छा फाइव यहाँ पे क्या, तो ये चीज़ आपको याद रखना है, फाइव माइक्रोग्राम पर केजी पर मिनट के अकॉर्डिंग पेशेंट इन्फ्यूजन ले रहा है या डोपामाइन की डोज ले रहा है। जो भी यहाँ पे आइनोट्रोप्स मेंशन कर रखे, जैसे डोपामाइन है, डोबुटामाइन है, एपिनेफ्रिन है, नोर एपिनेफ्रिन है, तो जो उनके जो वैल्यू लिखी हुई है वो यहाँ पे माइक्रोग्राम पर केजी पर मिनट के अकॉर्डिंग मेंटेन मेंशन कर रखी है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना। तो जब डोपामाइन का सपोर्ट है पेशेंट को लेस देन फाइव और डोबुटामाइन का कुछ भी उसको डोज दिया हुआ है तो उसे हम क्या पॉइंट देंगे? टू। ये चीज़ आपको याद रखना। थ्री पॉइंट हम किसे देंगे कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम में, जब डोपामाइन का जो इन्फ्यूजन है वो 5.1 टू 15 तक चल रहा है, है ना, या हम बात करें 5.1 टू 15 माइक्रोग्राम पर केजी पर मिनट पे चल रहा है, या एक और कंडीशन है एपिनेफ्रिन है जो कैटेकोलामाइंस है, तो वो लेस देन और इक्वल टू 0.1 माइक्रोग्राम पर केजी पर मिनट पे चल रहा है, या एक और कंडीशन है यहाँ पे कि नोर एपिनेफ्रिन या नोर एड्रीनेलिन का सपोर्ट चल रहा है पेशेंट को लेस देन ज़ीरो पॉइंट वन और equal to one microgram per KG per minute पे, तो उसे हम क्या देंगे? थ्री पॉइंट। ये चीज़ आपको याद रखना। नेक्स्ट है हमारे सामने फोर पॉइंट किसे देंगे कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम में, जब पेशेंट का जो मेन आर्टेरियल ब्लड प्रेशर है या उसके ब्लड प्रेशर की बात करें तो वो डोपामाइन की डोज पे है और डोज कितनी है, more than 15 microgram per KG per minute पे, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन एपिनेफ्रिन सपोर्ट पे है या हम बात करें एड्रीनेलिन सपोर्ट पे है, more than 0.1 microgram per KG per minute पे। और एक कंडीशन है हमारे सामने, या वो नोर एड्रीनेलिन या नोर एपिनेफ्रिन पे है, more than 0.1 microgram per KG per minute, तो उसे हम कितने पॉइंट देंगे, फोर। ये चीज़ भी याद रखना। तो जैसे जैसे आइनोट्रोप्स का सपोर्ट बढ़ता जा रहा, वैसे वैसे पेशेंट क्रिटिकल कंडीशन में बढ़ता जा रहा है, क्योंकि आइनोट्रोप्स का सपोर्ट बढ़ रहा है, that means कि बॉडी खुद से काम नहीं कर रही है, हमारी बॉडी का जो प्रेशर मेंटेन करने के या वाइटल्स ऑर्गन को ब्लड सप्लाई पहुंचाने के लिए, तो उसको सपोर्ट्स की जरूरत पड़ी, और जितने ज़्यादा सपोर्ट्स की जरूरत पड़ रही है that means patient उतना ही क्रिटिकल कंडीशन में जा रहा है। तो ये थर्ड कंपोनेंट हो गया। नेक्स्ट फोर्थ कंपोनेंट हमारे सामने है कोगुलेशन प्रोफाइल। पेशेंट का कोगुलेशन स्टेटस देखेंगे और वो कैसे असेस करेंगे, प्लेटलेट्स के काउंट पे। जैसे कि हमें पता है प्लेटलेट्स का नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है, 1.5 lakh to 4 lakh per micro litre, ये चीज़ आपको याद रखना, ठीक है। तो ये नॉर्मल लेवल होता है हमारे बॉडी में प्लेटलेट का। अब इस रेंज में है तो, तो उसे स्कोर देंगे हम जीरो, और इस रेंज से अगर कम हो रहा, मतलब जैसे जैसे प्लेटलेट का स्कोर यहाँ पे कम होता जा रहा है, वैसे वैसे पेशेंट का कोगुलेशन प्रोफाइल बिगड़ता जाएगा और उसे हम क्रिटिकल कंडीशन की तरफ बढ़ाते रहेंगे अकॉर्डिंग टू SOFA SCORE. तो अगर उसका प्लेटलेट का लेवल मोर देन 1.5 लाख और इक्वल टू 1.5 लाख है तो उसे हम जीरो स्कोर देंगे। वहीं लेस देन 1.5 लाख है तो उसे हम वन पॉइंट देंगे। वहीं लेस देन वन लाख है, है ना, वन लाख पर माइक्रो लीटर है तो उसे हम कितना स्कोर देंगे, टू। और वहीं अगर लेस देन फिफ्टी थाउजेंड है ना, ये जो मेंशन कर रखा वो फिफ्टी थाउजेंड, तो less than fifty thousand platelet per microlitre है तो उसे हम कितना पॉइंट देंगे, थ्री, मतलब काफ़ी ज़्यादा कम हो गए तो उसे थ्री स्कोर हम देंगे। नेक्स्ट हमारे सामने कि काफ़ी ज़्यादा प्लेटलेट्स का लेवल पेशेंट की बॉडी में कम हो गया और कितना लेस देन ट्वेंटी थाउजेंड, मतलब बीस हज़ार से कम हो गया तो उसे हम क्या देंगे, फोर, जो कि काफ़ी वर्स्ट लेवल पे चला गया। यहाँ पे पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा ब्लीडिंग या ऑटोमेटिक टाइप की ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, तो काफ़ी वर्स्ट कंडीशन में है पेशेंट, क्रिटिकल कंडीशन में है, Organ Failure की तरफ वो बढ़ रहा है। नेक्स्ट देखते हैं हम फिफ्थ वन हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम। तो सीएनएस में हम क्या देखते हैं, सीएनएस में हम ग्लासगो कोमा स्कोर देख, देखते हैं, जिसमें पेशेंट का कॉन्शियस लेवल असेस किया जाता है। उसमें थ्री अलग अलग कंपोनेंट यूज करते हैं, आई, वर्बल और उसका मोटर रिस्पॉन्स किस प्रकार है, और तीनों जो कंपोनेंट है उनको असेस करके उसको अलग अलग स्कोरिंग दी जाती है। ग्लासगो कोमा स्केल भी एक स्कोरिंग है हमारे जीसीएस को चेक करने का ना, हमारे कॉन्शियस लेवल को चेक करने का। तो उसके स्कोरिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पे देंगे। अगर जीसीएस स्कोर फिफ्टीन है मतलब जी सी एस स्कोर फिफ्टीन में देखो जी सी एस स्कोर जितना ज़्यादा रहता है उतना ही पेशेंट कॉन्शियस रहता है, और जी सी एस स्कोर जितना कम होता है पेशेंट उतना ही सेमी कॉन्शियस या अनकॉन्शियस कंडीशन या अनरिस्पॉन्सिव कंडीशन की तरफ बढ़ता है। तो जी सी एस स्कोर फिफ्टीन है, that means कि पेशेंट पूरी तरीके से कॉन्शियस है। कॉन्शियस है तो उसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम अच्छे से काम कर रहा है, आई जो रिस्पॉन्स है उसका वर्बल रिस्पॉन्स है, उसका मोटर रिस्पॉन्स है, वो अच्छे से काम कर, अच्छे से काम करा तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उसे हम क्या देंगे, जीरो स्कोरिंग। जैसे ही स्कोर कम हुआ थर्टीन टू फोर्टीन हुआ, उसके उसे हम स्कोर क्या देंगे, वन। और स्कोर कम हुआ that means कि उसका बॉडी का रिस्पॉन्स कम हुआ, रिस्पॉन्स कम हुआ तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम का रिस्पॉन्स कम हुआ, that means कुछ ना कुछ प्रॉब्लम चल रही है, ठीक है। जैसे ही स्कोर और कम हुआ टेन टू ट्वेल्व के बीच में गया तो उसे हम क्या पॉइंट देंगे या स्कोर कितना देंगे, टू। और टू देंगे टेन टू ट्वेल्व मतलब रिस्पॉन्स कम आने लगा पेशेंट का, पहले ज़्यादा आ रहा था अब कम आने लगा। थ्री पॉइंट हम किसे देंगे, सिक्स टू नाइन के बीच में अगर जी सी एस का स्कोर है, मतलब काफ़ी ज़्यादा उसका स्कोर कम हो गया है कि आई हो, वर्बल है उसका, या हम बात करें मोटर रिस्पॉन्स काफ़ी कम हो गए, मतलब सेंट्रल नर्वस सिस्टम काफ़ी डिसफंक्शन हो रखा है, वो अच्छे से रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा। और लेस देन सिक्स अगर जी सी एस एस का स्कोर है तो वहाँ पे पेशेंट का सेंट्रल नर्वस सिस्टम काफ़ी डिसफंक्शन में है और वो Organ Failure की तरफ बढ़ रहा है, तो वो क्रिटिकल केयर में चला गया, क्रिटिकल कंडीशन में चला गया, या हम बात करें वो वर्स्ट कंडीशन में चला गया, जहाँ से प्रोग्नोसिस काफ़ी ज़्यादा पुअर है उस पेशेंट का। तो ये हमारे सामने सेंट्रल नर्वस सिस्टम को असेसमेंट करने का वे आ गया, फिफ्थ कंपोनेंट हो गया। नेक्स्ट हमारे सामने सिक्स कंपोनेंट रीनल सिस्टम है ना, हमारी जो किडनी है उससे रिलेटेड है। इसमें हम क्या देखते हैं, पहली चीज़ तो देखते हैं क्रिएटिनिन का लेवल, और सेकंड थिंग देखते हैं हम यूरिन आउटपुट। तो creatinine level M G per D L में देखते हैं और हमारे जो यूरिन आउटपुट है एम एल पर डे के अकॉर्डिंग ले रहे हैं आप, एम एल पर डे आपको याद रखना। तो जीरो किसे देंगे, जब हमारा क्रिएटिन का लेवल 1.2 एम जी पर डी एल होगा तो उसे हम क्या देंगे, जीरो। देखो नॉर्मल रेंज होनी चाहिए तो वो जीरो होगा, और नॉर्मल रेंज क्या रहती है, जैसे हम क्रिएटिनिन की नॉर्मल रेंज की बात करें तो zero point nine to one point nine M G per D L हमारा क्रिएटिनिन का नॉर्मल लेवल रहता है। मोर देन 1.2 हो गया तो वहाँ पे क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ रहा है, और क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ रहा है that means कि रीनल सिस्टम में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रही है। जितना ज़्यादा बढ़ेगा उतना ही पेशेंट का रीनल सिस्टम में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होगी, तो वो यहाँ पे ये हमें इंडिकेट कर रहा है। तो वन पॉइंट हम किसे देंगे, जब हमारा क्रिएटिनिन का लेवल 1.2 टू 1.9 के बीच में रहेगा, है ना। यहाँ पे यूरिन आउटपुट मेंशन नहीं कर रखा है, ओनली क्रिएटिनिन लेवल आपको याद रखना, वन देंगे। टू पॉइंट हम किसे देंगे, जब हमारा क्रिएटिन का लेवल 2.0 टू 3.4 के बीच में रहेगा, तब उसे हम टू पॉइंट देंगे। और थ्री पॉइंट हम किसे देंगे, जब हमारे क्रिएटिन का लेवल 3.5 टू 4.9 एम जी पर डी एल होगा। और एक और कंडीशन है कि जो यूरिन आउटपुट है वो लेस देन 500 एम एल पर डे होगा, तो उस कंडीशन में हम कितना पॉइंट देंगे पेशेंट को, थ्री पॉइंट, या रीनल सिस्टम को कितना पॉइंट देंगे, थ्री, है ना। मतलब जैसे जैसे पॉइंट बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे पेशेंट की कंडीशन भी बढ़ती जा रही है, या हम बात करें उसका जो प्रोग्नोसिस है वो पुअरेस्ट की तरफ बढ़ता जा रहा है, पुअर से पुअर होता जा रहा है।
फोर पॉइंट हम किसे देंगे? जब क्रिएटिन का level more than five M G per D L हो जाता है, या हम बात करें urine output less than two hundred M L per day हो जाता है तो उस कंडीशन में उसको फोर पॉइंट देते हैं कि काफ़ी ज़्यादा रीनल सिस्टम वहाँ पे डिस्फंक्शन हो चुका है। तो ये हमारे टोटल सिक्स कंपोनेंट हो गए SOFA SCORE से रिलेटेड। तो बस इसमें आपको यही चीज़ें याद रखना है कि जितने कम पॉइंट हो गए उतना पेशेंट की जो कंडीशन है वो वेल रहेगी, और जैसे जैसे पॉइंट बढ़ते रहेंगे पेशेंट की कंडीशन क्रिटिकल होती जाएगी, Organ Failure की तरफ बढ़ता जाएगा, बॉडी सिस्टम हमारे डिसफंक्शन होते जाएंगे, या हम बात करें पेशेंट का जो प्रोग्नोसिस है बाकी काफ़ी पुअर की तरफ होता जाएगा। नेक्स्ट एक और जो मैंने बताया आपको कि क्विक की sequential organ failure assessment score, तो इसके बारे में भी हम देख लेते हैं। जैसे कि वर्ड से पता चल रहा है कि क्विक है ना, SOFA SCORE एक टाइम कंज्यूमिंग मेथड है ना, आपको सब कुछ चीज़ें वहाँ पे देखना पड़ेगा, लेकिन क्विक में आप इमीडिएटली थ्री कंपोनेंट के थ्रू आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि पेशेंट का जो Organ Failure है वो उसका क्या स्टेटस है। तो तीन कंपोनेंट कौन कौन से हैं, तो पहले देखेंगे हम अल्टर्ड मेंटल स्टेटस, है ना, altered mental status that means कि यहाँ पे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को हम कवर कर लेंगे, तो यहाँ पे सेंट्रल नर्वस सिस्टम में देख लेंगे पहला, और जीसीएस अगर लेस देन फिफ्टीन है तो उसको हम क्या देंगे, वन पॉइंट, ठीक है। अभी देखते हैं नेक्स्ट वन पॉइंट देंगे। थर्ड कंपोनेंट यहाँ पे टेकीपनिया, कि पेशेंट का रेस्पिरेटरी स्टेटस देखेंगे और रेस्पिरेटरी टेकीपनिया का मतलब रेस्पिरेटरी बढ़ी हुई है, टेकीपनिया मतलब रेस्पिरेटरी इंक्रीज हो रही है, तो वो कितने इंक्रीज हो रही है, इक्वल टू और more than twenty two breath per minute है, तो उसे हम टेकीपनिया बोलेंगे और उसको भी हम क्या पॉइंट देंगे, वन पॉइंट देंगे। नेक्स्ट थर्ड कंपोनेंट है, ये सेकंड हो गया हमारा और ये थर्ड कंपोनेंट होगा। तो थर्ड कंपोनेंट क्या देखेंगे हम, कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम से रिलेटेड, और वो कौन सा होगा हमारा हाइपोटेंशन। तो पेशेंट हाइपोटेंशन की कंडीशन में है और हाइपोटेंशन में अगर उसका जो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर है वो लेस देन और equal to hundred M M of H G है, तो उसको हम क्या देंगे, वन पॉइंट। अब ये भी सेम उसी तरह है कि जैसे जैसे स्कोर बढ़ेगा वैसे वैसे पर्सन का Organ Failure का जो रिस्क है वो बढ़ेगा। तो अगर पेशेंट का स्कोरिंग ज़ीरो टू ज़ीरो और वन आ रहा है ना, ज़ीरो है या वन है, तो उसको हम क्या देंगे कि उसको कोई हाई रिस्क नहीं है, मतलब इनमें से कोई एक सिस्टम में प्रॉब्लम है बाकी दो ठीक है, तो उसे हम कोई ज़्यादा रिस्क वाला नहीं मानेंगे, ठीक है। उसका जो मैनेजमेंट है वो हम कंटिन्यू करेंगे जो भी उसका ट्रीटमेंट चल रहा है। लेकिन, लेकिन अगर पॉइंट दो से तीन के बीच में आ रहा है, है ना, मतलब पॉइंट बढ़ गई या तो दो पॉइंट मिला या थ्री पॉइंट मिला, इसका क्या मतलब है कि दो सिस्टम में या थ्री सिस्टम में कंपोनेंट में प्रॉब्लम हो रही है, तो वो फिर हाई रिस्क की तरफ हो जाएगा, उसका जो आउटकम है उसका प्रोग्नोसिस है वो काफ़ी ज़्यादा पुअर हो जाएगा। तो उससे हम क्या करेंगे, एविडेंस रहेगा कि यहाँ पे ऑर्गन डिसफंक्शन हो गया, तो वहाँ पे क्रिटिकल केयर उसको प्रोवाइड करने की ज़रूरत है। तो ये भी सेम उसी की तरह है, लेकिन एक टाइम कंज्यूमिंग मेथड है हमारा जो SOFA SCORE है, ये सिक्वेंसली हम मतलब क्विकली हम असेस करते हैं, कर सकते हैं थ्री कंपोनेंट के थ्रू, लेकिन मोर एक्यूरेट हमारा SOFA SCORE ही होता है, quick SOFA score more accurate नहीं होता। तो इसके थ्री कंपोनेंट भी आपको याद रखना। तो ये आज का हमारा लेक्चर हो गया SOFA SCORE से रिलेटेड। इसमें आपको किसी प्रकार का डाउट है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल में। Thank you so much.